Friends, आज मैं आप सभी के लिए मसाले के चावल की रेसिपी लेकर आई हूँ। इन्हें पीले चावल भी बोलते हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। पीले चावल को भगोने में बना के तैयार करेंगे। आधा किलो चावल लिए हैं। ये डेली यूज़ वाले चावल हैं जो घर में नॉर्मल रहते हैं। चावल के लिए पहले मसाला तैयार करेंगे। एक मीडियम साइज़ की प्याज लिया है, छः सात लहसुन की कलियाँ, अदरक का टुकड़ा, बड़ी इलायची, दो लौंग, तीन चार काली मिर्च, दो हरी इलायची, आधा चम्मच जीरा मिक्स के जार में डाल देंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करके मसाला पीस लेंगे। इन सारे मसालों के साथ में पीले चावल का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा मसाला लेंगे। मसाला पिस गया है, मसाले को बाउल में निकाल लेंगे। मसाले में एक एक करके सूखे मसाले ऐड करेंगे। आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर हल्दी पाउडर से अच्छा कलर आता है पीले चावल में, हल्दी थोड़ी ज़्यादा ही रखेंगे। आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च पाउडर, दो मीडियम साइज़ के आलू टुकड़ों में काट लिए हैं। मसाले को छोंकने के लिए एक मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक बारीक काट लिया है। एक तेज़पत्ता, आधा चम्मच जीरा, दो तीन लौंग, काली मिर्च, दो हरी इलायची। मीडियम आंच पे भगोना रख देंगे। भगोने में सरसों का तेल डाल देंगे एक बड़े चमचा और अच्छे से सरसों के तेल को गर्म कर लेंगे। सरसों का तेल बहुत अच्छे से गर्म हो गया है। गर्म होने के बाद इसमें प्याज ऐड कर देंगे। जीरा, काली मिर्च, लौंग, हरी इलायची हल्का सा ब्राउन कर लेंगे प्याज के साथ में सारी चीज़ों को। ब्राउन करने के बाद अब इसमें जो हमने मसाला तैयार करके रखा हुआ था, मसाले को ऐड कर देंगे और थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देंगे मसाले के साथ में, जिससे कि मसाला अच्छे से भुन जाए। आधा चम्मच नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से रख लें। अच्छे से चला देंगे नमक को भी मसाले के साथ में। चलाने के बाद पाँच मिनट के लिए ढक के रख देंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। पाँच मिनट के बाद ढक्कन खोलेंगे। दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे टमाटर डाल देंगे। टमाटर को भी अच्छे से मसाले में चला देंगे। मसाले में आलू डाल देंगे। आलू डालने के बाद अच्छे से चला देंगे मसाले में इस तरीके से। आलू को चलाने के बाद फिर से पाँच मिनट के लिए ढक के रख देंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे मसाले को। पाँच मिनट के बाद ये देखेंगे मसाला अच्छे से भुन गया है और आलू भी थोड़े थोड़े गल गए हैं। अब दो मिनट के लिए फिर से ढक्कन ढकेंगे। दो मिनट के बाद मसाला अच्छे से भुन गया है। ये देखिए तेल बिल्कुल अलग हो गया मसाले में। चावल को दो तीन बार साफ़ पानी से धो लेंगे। धोने के बाद चावल को भी ऐड कर देंगे मसाले में और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करने के बाद अच्छे से चला लेंगे। चावल में पानी नाप के रखेंगे। जिस बर्तन में हमने चावल लिए हैं उस बर्तन से दो बार भर के पानी डाल देंगे। चावल में पानी नाप के डालने से चावल बहुत खिले खिले बनते हैं। चावल में पानी डालने के बाद आप नमक चेक कर लेंगे। नमक आप अपने हिसाब से रख लेंगे। अगर कम हो तो आप थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं। तीन चार हरी मिर्च को बीच में से काट कर डाल देंगे। थोड़े से हरे धनिए की पत्ती पाँच मिनट के लिए ढक्कन लगा देंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। पाँच मिनट के बाद ढक्कन खोलेंगे। ये देखिए चावल का पानी अच्छे से उबलने लग गया है और इसे अच्छे से चला देंगे।
चावल को अच्छे से नीचे तक चलाएँगे। चावल को चलाने के बाद आँच को बिल्कुल हल्का कर देंगे और पाँच मिनट के लिए फिर से ढक्कन लगा देंगे। पाँच मिनट के बाद ये देखिए चावल अच्छे से बन गए हैं। दो मिनट के लिए अभी हल्का रहने देंगे गैस को। दो मिनट के बाद ये देखिए चावल अच्छे से बन गए हैं और गैस को बंद कर देंगे। चावल को प्लेट में सर्व कर लेंगे। ये देखिए कितने बढ़िया खिले खिले चावल बने हैं और इनका टेस्ट तो बहुत बढ़िया आता है। आप इसे एक बार ज़रूर बना के देखें। घर में सभी को खूब पसंद आएँगे। ये बिरयानी की तरह चटपटे और मज़ेदार लगते हैं, तो इसीलिए आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली नई रेसिपी के साथ।